ABP News पर आप देख रहे हैं लगातार कर्नाटक का सबसे सटीक एग्जिट पोल और इस एग्जिट पोल की बड़ी बात यह है कि बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बन रही है, सत्तानवे से 109 सीटें लेकर के, कांग्रेस पार्टी सत्ताईस, सत्तासी से निन्यानवे और जेडीएस 21 से 30। बहुमत किसी पार्टी को नहीं मिल रहा है, लेकिन हर पार्टी का सीटों में औसत क्या जानने के लिए डेटा रूम आपको लेकर चलते हैं रोमाना के पास।
शुक्रिया नेहा। तो ये इलेक्शन डेटा रूम और यहाँ पर अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि ये जो एग्जिट पोल का फर्स्ट कट आप देख रहे हैं, इसमें जो एक सीटों का दायरा निकल कर आया, अगर उसका औसत कर दिया जाए तो किस दल के पास कितनी सीटें, मतलब कितनी सीट औसत हम आपको बताने जा रहे हैं। बीजेपी के खाते में सत्तानवे से 109 का अगर लिया जाए तो फिर बैठता है औसत 103 का। कांग्रेस तिरानवे पर आकर रुकती है, जनता दल सेकुलर 25 सीटों का आंकड़ा, 25 सीटें जेडीएस के खाते में जाती हुई नजर आ रही हैं और अन्य के खाते में 3 सीट। तो ये जो तस्वीर उभर रही है, यहां पर एक बार फिर बहुमत के आंकड़े से दूर, लेकिन सबसे बड़े दल के तौर पर बीजेपी खड़ी हुई नजर आ रही है और सीटों का फासला कांग्रेस और बीजेपी के बीच जो है इस एग्जिट पोल के फर्स्ट कट के मुताबिक फिलहाल 10 सीटों का नजर आ रहा है। तो ये वो बड़ा आंकड़ा, एग्जिट पोल के फर्स्ट कट का आंकड़ा हम औसत आपको दिखा रहे हैं, जिससे एक बार फिर ये तस्वीर साफ हो रही है। दोपहर 2 बजे के अनुमान के मुताबिक बीजेपी को 103 सीटें मिलने का अनुमान। सी वोटर का ये एग्जिट पोल जो हम आपको दिखा रहे हैं, कांग्रेस को 93 सीटें मिल रही हैं, मतलब बीजेपी से 10 कम। दोपहर 2 बजे के अनुमान के मुताबिक एग्जिट पोल का ये फर्स्ट कट जो अभी आपको ABP News दिखा रहा है। यहां पर सीटों के फासले को समझिए, वो स्थिति में जब किसी भी दल को बहुमत मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा है, सबसे बड़े दल के तौर पर बीजेपी कांग्रेस से 10 सीट आगे 103 पर, और कांग्रेस दूसरे नंबर की पार्टी बन रही है 93 सीटों के साथ। सीधे रुख कर लेते हैं वॉर रूम का। प्रसून जी, ये आंकड़े बहुत कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं।
हाँ रोमाना जी, आप जिस रूप में बता रहे हैं, हम चाहेंगे कि अगली बार जब आप आएं तो एक जानकारी और जरा दे दीजिए, अगर हमारे चर्चा के बीच में ही आप दे पाएं कि दो बजे तक कितने परसेंटेज वोट हुए थे, पड़े थे, जिससे हम एक एनालिसिस कर पाएं कि दो बजे तक कितने परसेंट वोट थे और शाम के छह बजते बजते वो सत्तर परसेंट हो गए। जो हमारे पास जानकारी आ रही है उसमें हालांकि अब इकतीस परसेंट है, लेकिन एक्यूरेट अगर आप बता पाएं तो उसका दूसरा स्थिति अच्छी स्थिति बनेगी।
आपकी जानकारी से थोड़ा सा यहां पर करेक्ट कर दूं, क्योंकि जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन की तरफ से आंकड़े सामने निकल कर आ रहे थे, तो एक बजे तक का जो आंकड़ा था वो सैंतीस फीसद के आसपास था, जो तीन बजे बढ़कर करीब छप्पन फीसद पर पहुंचा और उसके बाद हमने दर्शकों को बताया किस तरीके से वो आंकड़ा शाम पांच बजे पहुंच जाता है चौसठ दशमलव पांच फीसद पर प्रसून जी।
हाँ
और अब जो आखिरी आंकड़ा आपने दिया, प्रोविजनल आंकड़ा है हालांकि, क्योंकि उसमें कुछ और एड ऑन होगा, वो करीब सत्तर फीसद के आसपास बैठता है।
ओके प्रदीप जी, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि हम लोग जब वोट पावर का जिक्र करते हैं कि आखिरी वक्त में एक पूरा वोट निकलता है देने के लिए, एक बजे तक सैंतीस फ़ीसदी होता है और हम दो बजे तक का दिखला रहे हैं। तीन बजे ये छप्पन परसेंट हो जाता है, बहुत तेज़ी से रफ्तार बढ़ी है। शाम के पाँच बजे चौंसठ परसेंट है और आखिरी एक घंटे में छह परसेंट उसमें और इजाफा हो जाता है। क्या ये दो बजे के बाद से पाँच, छह बजे तक की स्थिति में आपको लगता है कि ये परिस्थिति उलट सकती है, बदल सकती है या जेडीएस ग्रो कर सकती है?
नहीं, देखिए, जो बाद में वोट पड़ते हैं दो बजे के बाद या तीन बजे के बाद, उसमें सबसे बड़ी भूमिका होती है जिस पार्टी के का संगठन बहुत मजबूत हो, वोट निकालने वाला संगठन हो, कि आप जानते हैं कि कहाँ कहाँ आपके वोटर हैं, वो वोट देने गए हैं कि नहीं, ये ये आपको पता है। इसी के मद्देनज़र इस बार Amit shah ने ये पन्ना प्रमुख को अर्धपन्ना प्रमुख बना दिया।
नहीं तो फिर क्या वजह है कि परसेंटेज ऑफ़ वोट नहीं बढ़ा?
परसेंटेज ऑफ वोट नहीं बढ़ा, इसका मतलब कुछ लोग वोट देने नहीं गए। जो नहीं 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 देखिए, निकालने की परिस्थिति तो जो हमारा समर्थक है उसको निकालने की बात है, लेकिन कांग्रेस का समर्थक अगर कांग्रेस से निराश, जेडीएस का समर्थक अगर निराश है तो नहीं जाएगा।
नहीं, फिर निकालने की जो परिस्थिति थी पन्ना प्रमुख तक की। ओके, हम एक, हम उधर चलें, एक चीज़ और, एक चीज़ और जानना चाहेंगे।
नहीं, देखिए जी
2014 में बाकायदा हमने देखा था मोहन भागवत और भैया जी जोशी को नागपुर में वोट डालने जब पहुँचे तो माइक जब लगाया गया, उन्होंने बोला कि हम हिंदू वोट को निकालने आए थे, वो घर में ना रहे, निकल कर आए। एक वो मैसेज 2014 का था। आज की तारीख की स्थिति क्या है, अगर वोट परसेंटेज नहीं बढ़ता है तो?
देखिए, एक तो चार साल मोदी सरकार को हो गए हैं राष्ट्रीय स्तर के ऊपर। मुझे लगता है कि देखिए यहाँ पर एक जो बड़ी सिग्निफिकेंट बात यह है कि जिस तरीके से गुजरात में हुआ था कि बराबर की टक्कर थी, कौन जीतेगा ये तो पंद्रह तारीख को पता चलेगा, लेकिन यहाँ कांग्रेस की तरफ से जो सत्ता पक्ष थी उसका कोलैप्स नहीं हुआ है, वोट परसेंटेज वैसा नहीं गिरा है जैसा अभी जो अगर हम इसके आधार पर देखें जिस तरह से अखिलेश यादव का या हरीश रावत का या दूसरी सरकारों का गिरा, तो यहाँ पर कांग्रेस होल्ड ऑन कर रही है।
हम्म।
अब इसका सीट कन्वर्जन कैसा होगा? सीट कन्वर्जन आप जानते हैं कि वो एक स्टैटिस्टिकल एक्सरसाइज है।
नहीं, क्या हम ये माने जिस बात का ज़िक्र प्रदीप जी कर रहे हैं कि आखिरी मूवमेंट में जो ऑर्गेनाइजेशनली मजबूत होता है, पन्ना प्रमुख तक रहता है, वो ज़्यादा प्रयास करता है?
देखिए, ये भाजपा की दृष्टि से देखें तो आप ये कह सकते हैं, लेकिन इतना कोई बहुत ज्यादा वोट परसेंटेज नहीं बढ़ा। दूसरी बात, वहां कांग्रेस का संगठन भी मजबूत है। कर्नाटक एक ऐसा राज्य है जहां कांग्रेस न सिर्फ सत्ता में है बल्कि पूरा दमखम से उन्होंने चुनाव लड़ा है।
ओके।
तो जितनी बात मोबिलाइजेशन की बात हम भाजपा की कर रहे हैं उस वो कांग्रेस के लिए भी हो सकती है।
नेहा, जो आर्गुमेंट निकल कर आ रहा है उसमें अगर शाम के तीन बजे तक छप्पन फ़ीसदी वोट हो जाते हैं और उसके बाद के तीन घंटे में सिर्फ़ चौदह फ़ीसदी वोट पड़ते हैं, तो ये मैसेज बड़ा साफ़ है कि शुरुआती दौर में ही कर्नाटक तय करने लगा था कि किस तरफ़ जाना है। तो क्या राय है वहाँ पर?
जी प्रसून जी, मैं उस पर आऊँगी, लेकिन दो और राजनीतिक मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं इस वक्त। प्रेम शुक्ला बीजेपी से हमारे साथ जुड़ गए हैं और कांग्रेस पार्टी से मीम अफजल साहब हमारे साथ जुड़ गए हैं। प्रेम शुक्ला जी, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी, सबसे बड़ी पार्टी बनकर बीजेपी कर्नाटक के चुनाव में उभर रही है ABP News के एग्जिट पोल के मुताबिक, लेकिन मैं ये साफ कर दूँ, दोपहर दो बजे तक का यह आंकड़ा है, आप औसत 103 सीट पा रहे हैं इकतालीस फीसदी वोट प्रतिशत के साथ, लेकिन बहुमत नहीं छू रहे हैं सर, इतना सब करने के बावजूद।
नहीं, मुझे लगता है कि एग्जिट पोल के आंकड़े जब शुरू के दिनों आप देखा ओपिनियन पोल के समय जो है वो कांग्रेस आगे दिख रही थी। एग्जिट पोल तक भारतीय जनता पार्टी जो है सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। लेकिन जब मतगणना होगी तो भारतीय जनता पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिलेगा और सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनेगी। आदरणीय येदियुरप्पा जी मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। जिस तरह से त्रिपुरा में भी लोग हम हंग असेंबली कह रहे थे, उत्तर प्रदेश में लोग हंग असेंबली कह रहे थे, गुजरात में लोग कह रहे थे हंग असेंबली होगी, लेकिन हर जगह जो है भारतीय जनता पार्टी की आदरणीय Narendra Modi जी के नेतृत्व में जीत हुई है, सफलता मिली है। आदरणीय Amit shah जी के नेतृत्व में जो हमारा सांगठनिक बल है, उसका जो काम है पन्ना प्रमुख से लेकर प्रधानमंत्री तक हमारे लोग जिस तरह से चुनाव में अपने आप को झोंकते हैं, उसका परिणाम आपको 15 मई के दिन स्पष्ट दिखाई देगा।
ठीक है, आप स्पष्ट बहुमत का दावा ठोक रहे हैं। मीम अफजल साहब, आपका जो औसत ABP News के एग्जिट पोल में जो पार्टी का बन रहा है वो तिरानवे सीटों का बन रहा है। और सर मैं क्लियर कर दूं, दोपहर दो बजे तक के आंकड़े हैं। अब इसमें अगर वोट प्रतिशत पे मैं आ जाऊं मीम अफजल साहब, तो बैंगलोर में पैंतीस फीसदी वोट शेयर आपका हो रहा है, बीजेपी वहां पर चवालीस फीसदी ले जा रही है। वैसे भी बीजेपी का प्रभाव आ रहा है। सेंट्रल कर्नाटक में भी आप पिछड़ रहे हैं बीजेपी से वोट प्रतिशत के रूप में, और तटीय कर्नाटक में भी सैंतालीस वर्सेस इकतालीस का वोट प्रतिशत है आप लोगों के खिलाफ। कहां पर यह दिक्कत आ रही है? कांग्रेस पार्टी पिछड़ क्यों रही है, क्या लगता है?
देखिए, आपके आंकड़ों में तो हम पिछड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, वो भी दो बजे तक, लेकिन ओपिनियन पोल सिर्फ आपका नहीं आ रहा, दूसरे लोगों का भी आ रहा है। जहां भारतीय जनता पार्टी को बहुत कम सीटें हमसे मिल रही हैं और कांग्रेस को ज़्यादा मिल रही हैं। ये हकीकत है कि किसी भी अभी तक पोल के अंदर क्लियर कट मेजॉरिटी की बात किसी ने नहीं की है, लेकिन ज़्यादातर जो पोल्स आ रहे हैं उसके अंदर आप देखें कांग्रेस पार्टी को ज़्यादा सीटें दिखाई जा रही हैं।
हम्म।
आप ही का एक पोल है जिसके अंदर दो बजे तक ऐसा दिखाया जा रहा है। मुझे लगता है कि जब बात का आएगा तो उसमें भी आप देखेंगे कि हम लोग आगे रहेंगे। और जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का और दूसरी पार्टी का यानी
मीम अफजल साहब, मुझे एक चीज बताइए, दोपहर दो बजे के बाद आप किस चीज की उम्मीद कर रहे हैं? सर देखिए, दोपहर तीन बजे तक छप्पन परसेंट, फिफ्टी सिक्स परसेंट वोटिंग हुई है और शाम छह बजे तक सत्तर फीसदी तक वोटिंग जो है वो क्लॉक इन की गई है, सत्तर से इकहत्तर परसेंट तक। तो आपको क्या लग रहा है दोपहर दो बजे बाद ऐसा क्या बदलने वाला है जिस वजह से कांग्रेस की सीटों में उछाल आएगा?
देखिए, मेरी मैं नेहा जी, मैं मैं इस पर यह सवाल करूंगा कि आपने दो बजे तक की वोटिंग दिखाई है तो आपका इतना तेज़ चैनल है, काफ़ी तेज़ी के साथ वो काम करता है, तो शाम के छः बजे तक के आंकड़े अभी तक क्यों नहीं प्रस्तुत कर रहा है?
हम्म।
मेरे ख्याल है उसको करना चाहिए, उससे पोजीशन क्लियर हो जाएगी।
मीम अफजल साहब, वो आंकड़े भी करेंगे।
ये जो मेरे मैसेज है ये हमारे नज़दीक बिल्कुल ठीक नहीं है।
देखिए, हम बहुत जिम्मेदार चैनल हैं और क्योंकि देखिए सर अभी सात बजे आप समझ सकते हैं, छह बजे भी कई ऐसे लोग होते हैं जो लाइन में पोलिंग बूथ पर लगे होते हैं, तो हमको जल्दबाजी नहीं करना चाहते।
मेरे हिसाब से बिल्कुल आपकी जिम्मेदारी पर मैं कोई सवाल नहीं उठा रहा हूँ।
वो कट भी लेकर आएंगे, फाइनल कट में वो आंकड़ा भी होगा और मैं उम्मीद करूंगी मेहमान के तौर पर आप भी रहे हमारे साथ।
जी जी
एक सवाल यहाँ पर मेहमान भी जानना चाहते हैं, प्रेम शुक्ला से आपका सवाल है, विनोद अग्निहोत्री जी जल्दी से पूछिए, छोटा सवाल।
जी।
प्रेम शुक्ला जी, मुझे दो चीजें बताइए। पहली बात तो गुजरात में किसी ने हंग असेंबली की संभावना नहीं व्यक्त की थी, क्योंकि जब तीसरी फोर्स नहीं होती है तो हंग असेंबली की संभावना नहीं होती।
जी।
दूसरी बात यह है कि अगर बीजेपी जो एग्जिट पोल के हिसाब से सिंगल लार्जेस्ट पार्टी आती है तो आप कुमार स्वामी को मुख्यमंत्री बनाएँगे या उनसे समर्थन लेंगे?
नहीं, हंग असेंबली जी।
प्रेम शुक्ला जी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिलेगा, इसलिए किंतु परंतु जैसे प्रश्नों के उत्तर देने का कोई इस समय औचित्य नहीं है। येदियुरप्पा जी मुख्यमंत्री बनेंगे और उनकी कैबिनेट उनके उनके निर्णय के अनुरूप भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पार्लियामेंट्री बोर्ड से विमर्श करके उनकी कैबिनेट बनेगी। इसमें किसी प्रकार के किंतु परंतु की कोई उम्मीद, कोई गुंजाइश नहीं है।
प्रेम शुक्ला जी, एक छोटा सा सवाल मेरा है आपसे, अगर यही स्थिति रहती है तो आपको क्या लगता है कि राज्यपाल को सबसे बड़ी पार्टी को सरकार बनाने का न्योता देना चाहिए या कोई गठबंधन हो जाए उसको मौका दिया जाना चाहिए?
देखिए, वैसे जनरली राज्यपाल उसको अवसर देते हैं जो विधानसभा बहुमत साबित करने की स्थिति में हो।
जी, एक सवाल मीम अफजल जी आपसे भी है। जी अक्कू जी।
मीम अफजल साहब, ये बताइए कि अगर जो अभी चल रहा है और जिस हिसाब से सीटें मिलती हैं तो आपकी क्या रणनीति होगी? क्या आप जेडीएस के पास सचमुच अब इतने कटु अनुभवों के बाद भी जाना चाहेंगे या फिर राज्यपाल पर ही छोड़ देंगे और राज्यपाल की ही भूमिका पर ज्यादा सवाल उठाएँगे?
ठीक है मीम अफजल साहब, बहुत संक्षेप में।
देखिए, आपका स्पेकुल आपका स्पेकुलेशन हो सकता है, लेकिन मैं उस पर जाऊं क्यों जिसके बारे में मुझे यकीन नहीं है। यहाँ विनोद जी बैठे हैं अग्निहोत्री जी, हम लोग वहाँ बेंगलोर में कई बार मिले, हमने बातचीत की, ये काफी जी बिल्कुल।
ठीक है, चलिए मीम अफजल साहब, इस पर शायद आप जाना चाहें क्योंकि अब से ठीक पांच मिनट बाद शाम चार बजे तक का आंकड़ा जो है वो ABP News आप तक पहुंचाएगा। ये हमारा सेकंड कट होने वाला है। पांच मिनट बाद एग्जिट पोल का सेकंड कट, ये क्या इसमें कुछ बदलाव होगा, इस पर सबकी नजर रहेगी। सीधा वॉर रूम चलते हैं प्रसून जी के पास।
हमारे साथ संजय भी जुड़ चुके हैं। संजय, सीएसडीएस के जरिए आपने एक ओपिनियन पोल किया, उसको हमने दिखाया, उसमें आपने एज बतलाया कि पाँच परसेंट का एज कांग्रेस के पास आ रहा है, लेकिन जो अब जो एग्जिट पोल आ रहा है और विधानसभा में क्या 41 परसेंट का मतलब क्या होता है अगर बीजेपी 41 परसेंट दो बजे तक ले जा रही है?
देखिए, मेरे सब मेरे अनुमान से तो किसी भी पार्टी का जो तिकोनीय मुकाबला है कर्नाटक में, तिकोनीय मुकाबले में किसी भी पार्टी के लिए 40 परसेंट से ऊपर वोट पार कर पाना आ, मेरे अनुमान से तो मुश्किल दिखाई पड़ता है।
हेलो जी
ये इतना, हाँ, इतना 41 परसेंट वोट किसी भी पार्टी के लिए पोल कर पाना
संभव हुआ भी नहीं है इससे पहले। हाँ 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 हाँ।
जी जी
बहुत मुश्किल है, असंभव असंभव दिखाई पड़ता है।
और अगर इतना परसेंटेज आता है तो इसका मतलब क्या होता है?
नहीं, अगर 41 है और अगर आप दूसरा दूसरी पार्टी का अनुमान उनतालीस है, अगर ऐसा है तब तो बहुत कांटे का टक्कर फिर भी दिखाई पड़ता है।
हाँ भेज दीजिए, भेज दीजिए, मैं घर पर हूँ, न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी सब जानते हैं, ए एन आई से है ना आप, सब जानते हैं।
लेकिन सिर्फ 41 परसेंट की बात नहीं करनी है, दूसरे के बीच फासला कितना है, इसमें तो फासला भी दिखाई नहीं पड़ रहा, इकतालीस और उनचालीस, तो ये तो कांटे का टक्कर फिर भी दिखाई पड़ता है।
एक तीसरी स्थिति, जेडीएस अगर सिर्फ सत्रह फीसदी है इस पूरे दौड़ में, तो इसका मतलब है और हमारे जो एग्जिट पोल में आ रहा है उसमें सिर्फ मैसूर का जो ओल्ड मैसूर का इलाका है वहीं पर जेडीएस गेन कर रही है और कहीं गेन नहीं कर रही है। तो क्या वो इतना कंसंट्रेट हो सकता है, संभव है कि 17 परसेंट में ओल्ड मैसूर में वो 20 प्लस सीट जीत जाए?
ये बिल्कुल संभव है, क्योंकि ये वो इलाका है जहाँ इक्यावन सीटें हैं, विधानसभा की इक्यावन सीटें हैं। अगर आप इन इक्यावन सीटों पे सब जगह अगर उनका वोट बराबर ना हो, जो ऐसा होता भी नहीं है, सत्रह परसेंट का वोट है, कहीं पे उनके तीस परसेंट वोट हो रहे होंगे, कहीं बत्तीस परसेंट होगा, किसी इलाके में शायद दस बारह परसेंट भी वोट हो। सत्रह परसेंट वोट जो पूरे राज्य में है, लेकिन इस इलाके में निश्चित रूप से उनके पास तकरीबन तीस बत्तीस परसेंट वोट होना चाहिए। इस हिसाब से उस इलाके के इक्यावन में से इक्कीस या बाईस या पच्चीस सीट जीत जाना कोई नामुमकिन नहीं है।
एक एक और सवाल, क्या लास्ट मोमेंट में जो वोट पड़ते हैं वो डिसिसिव होते हैं और बड़ी तादाद में होते हैं?
बड़ी तादाद में नहीं होते, तादाद बड़ी या छोटी इस बात से अनुमान लगाइए, तकरीबन 18 से 20 परसेंट वोट, 15 से 17 परसेंट ऐसा आप मान सकते हैं। ये वो वोटर हैं जो आखिरी के दो तीन दिनों में अपना निर्णय लेते हैं। सिर्फ कर्नाटक में नहीं, हमने कई राज्यों में ऐसा देखा है और इसी आधार पर हम कह रहे हैं कि 15-17 परसेंट वोटर हैं जो आखिरी के दो तीन दिनों में अपना निर्णय लेते हैं। अपने आप में बड़ा आंकड़ा है 15 परसेंट वोट, लेकिन सब एक तरफ जाते हैं ऐसा तो होता नहीं, ऐसा नहीं होता।
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होता है। तो राशिद क्या, हाँ जी।
वो अनुमान लगा के जाते हैं कि कौन जीत रहा है।
जी। हाँ,
ज़्यादातर ट्रेंड ये होता है कि जो जीत रहा है उसके साथ चले जाओ, तो उनका अंदाज़ा कितना सही बैठता है इस पर निर्भर करता है किसको कितना मिला।
एक सवाल बार बार राशिद आ रहा है कि कुछ भी कह लीजिए, लेकिन लास्ट मोमेंट में प्राइम मिनिस्टर का वहाँ रहना और जिस तरीके से रैली दर रैली करना, उसने कम से कम दो तीन फीसदी वोट बीजेपी के अनुकूल कर दिए।
देखिए दो तीन फीसदी ज़रूर किया होगा, लेकिन वो मुझे लगता है अर्बन सेंटर में ज़्यादा हुआ। देखिए कर्नाटक की आप स्थिति देखिए, ये उत्तर प्रदेश या गुजरात नहीं है जहाँ मतलब हिंदी भाषा का उतना इम्पैक्ट हो। तो कर्नाटक में कन्नड़ एक उनकी भाषा जो है बहुत ज़्यादा खासतौर से रूरल एरियाज में बड़ा उसका प्रभाव है। मुझे लगता है कि पंद्रह
लेकिन आप मान रहे हैं कि लास्ट मोमेंट में प्राइम मिनिस्टर के जाने से प्रभाव पड़ता है?
पड़ सकता है, और जी हाँ, अर्बन एरियाज में पड़ सकता है।
पड़ सकता है।
संजय जी ज़्यादा बताएं, बेहतर बताएंगे।
ओके, बहरहाल रोमाना के पास चलते हैं क्योंकि जानकारी आ रही है कि दो बजे तक का हमने दिखाया, अब चार बजे तक की स्थिति आ गई है। रोमाना।
जी प्रसून जी, अब हम एक नया आंकड़ा अपने दर्शकों को दिखाने वाले हैं, क्योंकि अब तक हमने एग्जिट पोल का फर्स्ट कट आपको दिखाया था जो दोपहर दो बजे के मतदान के मुताबिक था, और अब दो घंटे और आगे बढ़ जाइए, मतलब दो बजे से पहुंच जाइए शाम के चार बजे। शाम के चार बजे के मतदान के बाद कर्नाटक की सियासी तस्वीर क्या कह रही है, दो बजे के मुताबिक ही है या बदल रही है? ये तस्वीर आपके सामने देखिए किस तरीके से शाम चार बजे तक का एग्जिट पोल का ये सेकंड कट, इसमें भी बीजेपी सबसे बड़े दल के तौर पर, और न सिर्फ सबसे बड़े दल के तौर पर बल्कि जादुई आंकड़ा भी पार करती हुई इस आंकड़े में बीजेपी नजर आ रही है, क्योंकि यहां जो तस्वीर है वो ये कह रही है 101 से 100।
तेरह सीटें जो हैं वो बीजेपी के खाते में जा सकती हैं। कांग्रेस बयासी से चौरानवे, जेडीएस और घट रहा है 18 से 31 ये जेडीएस के लिए दायरा बन रहा है। लेकिन यहाँ से एक अच्छी खबर यकीनन बीजेपी के लिए, क्योंकि दो बजे तक का जो हमारा फर्स्ट कट था उसमें बीजेपी सत्तानवे से 109 पर थी और अब चार बजे तक का ये जो सेकंड कट आया है एग्जिट पोल का, इसमें बीजेपी के लिए अच्छी खबर ये कि बहुमत के आंकड़े को इसमें पार करती हुई बीजेपी नजर आ रही है। 101 से 113 सीटें तक बीजेपी के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। बहुमत के करीब बीजेपी 101 से 113 सीटें, कांग्रेस को बयासी से चौरानवे, जेडीएस को 18 से 31। शाम 6 बजे तक का आखिरी अनुमान अभी आना बाकी है, लेकिन क्या ये जो दो कट अब तक हमने आपको बताए हैं, फर्स्ट कट दो बजे तक का, सेकंड कट चार बजे तक का, ये फर्स्ट कट से लेकर सेकंड कट तक जिस तरीके से एक बढ़ोतरी बीजेपी के खाते में देखने के लिए मिली, क्या आगे भी ये लहर की तरीके से इसी तरीके से बढ़ती हुई नजर आएगी? इसके लिए आपको इंतजार करना होगा शाम छह बजे तक के फाइनल कट का वो बड़ा आंकड़ा आपको दिखाएँगे। फिलहाल आपको लिए चलते हैं नेहा के पास। नेहा, सेकंड कट आ गया है, बीजेपी सबसे बड़े दल के तौर पर जादुई आंकड़े को पार करते हुए।
तो इस वक्त की बिल्कुल, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यही है कि सेकंड कट में शाम चार बजे तक के आंकड़ों में बीजेपी की टैली सुधर गई है। 101 से 113 सीटें बीजेपी, कांग्रेस बयासी से चौरानवे सीटें और बीजेपी की अपर लिमिट अगर आप देखें सीटों की 113, तो वो जादुई आंकड़ा 222 सीटों पर चुनाव हुए हैं तो 112 उसका जादुई आंकड़ा हुआ, उससे बीजेपी पार भी करती दिख रही है। प्रेम शुक्ला जी हमारे साथ मौजूद हैं। प्रेम शुक्ला जी, दोपहर दो बजे के बाद अब दोपहर चार बजे तक का भी आंकड़ा आया है और आपकी पार्टी की सीटें अनुमान के हिसाब से जो चार बजे तक का अनुमान आया है उसके हिसाब से बढ़ रही हैं, 101 से 113।
मुझे लगता है जो थर्ड कट आपका आएगा तब तक 130 सीटों तक पहुँच जाएँगे। जब थर्ड कट आपका छह बजे का आंकड़ा आएगा तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय Amit shah जी ने जो आंकड़ा दिया है 130 सीटों तक, उस 130 सीटों तक आपके एग्जिट पोल का आंकड़ा भी पहुँच जाएगा। भारतीय जनता पार्टी को कर्नाटक में स्पष्ट बहुमत मिलना ये पत्थर की लकीर की तरह स्पष्ट दिखाई दे रहा है।
हम्म।
वहाँ से सिद्धारमैया की सरकार की विदाई साफ परिलक्षित हो रही है।
आप कह रहे हैं दो और घंटों का आंकड़ा अगर इसमें जोड़ा जाए तो जो आंकड़ा है वो बहुमत क्रॉस कर जाएगा, ये आप दावा कर रहे हैं। बीजेपी ऐसा दावा करेगी भी क्योंकि कम से कम दो कट में जो मामला है वो आपके पक्ष में जा रहा है। मीम अफजल साहब, लेकिन कांग्रेस की स्थिति आपने जैसे कहा था कि दोपहर दो बजे तक का आप आंकड़ा दिखा रही हैं, इसको और आगे बढ़ाइए। हमने शा, शाम चार बजे तक का आंकड़ा रखा आपके सामने, बयासी से चौरानवे। मीम अफजल साहब, पार्टी की स्थिति सीटों के मामले में अनुमान के हिसाब से कमजोर होती दिखाई दे रही है, खराब होती दिखाई दे रही है।
देखिए, मैं आपको ये बात बताऊं नेहा जी कि मैं इत्तेफाक से एक हफ्ता वहाँ था। मैं एक बात तो ये कह सकता हूँ कि मुझे कहीं भी भारतीय जनता पार्टी का वो आंकड़ा ज़मीन पर दिखाई नहीं दिया जिसका जिक्र आपके इस सर्वे में हो रहा है। अग्निहोत्री जी भी वहाँ पर थे, इनसे भी हमने बात की, काफ़ी ये कर्नाटक में घूमे हैं, इनका भी ओपिनियन मैंने देखा था उस वक्त क्या था। तो मैं तो सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि जो हमने ज़मीन पर, धरातल पर जो सिचुएशन देखी है उसमें कहीं दूर दूर तक भारतीय जनता पार्टी के पावर में आने का कोई सवाल नहीं था।
कोई सवाल नहीं है।
वहाँ सीतारमैया साहब पर्सनली सबसे बड़े उम्मीदवार के तौर पर और सबसे ज़्यादा पॉपुलर चीफ मिनिस्टर के उम्मीदवार के तौर
अभय दुबे जी, बहुत संक्षेप में, बहुत छोटा सवाल रखिएगा, हाँ बहुत छोटा। मीम साहब, अभय जी का एक सवाल है, बहुत छोटा सा ले लीजिए उसे प्लीज,
अरे मीम साहब, मैं अभय बोल रहा हूं।
पर उभरे थे। जी
देखिए, अगर मान लीजिए कांग्रेस सबसे बड़े दल के रूप में उभरती है और सिद्धरमैया साहब भी अपना चुनाव दो में से एक कम से कम जीत जाते हैं, तो उसके बाद फिर क्या होगा?
जी जी ज़रूर ज़रूर जी फरमाइए।
आ, क्योंकि जेडीएस जो है वो तो किसी भी कीमत पर सिद्धरमैया को मुख्यमंत्री बनाने के लिए तैयार नहीं होंगे, तो क्या आप नेतृत्व बदलने के लिए तैयार हो जाएंगे अपनी पार्टी का?
संक्षेप में जवाब सर।
देखिए, मैं आपको इसमें यही कहूँगा अभय जी, आप तजर्बेकार हैं बहुत, सियासत क्या रंग बाद में लेती है ये अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। मैं तो सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि अभी तक हमें पूरा यकीन है कि कांग्रेस की क्लियर कट सरकार बनेगी और हमको हर हालत में मेजॉरिटी मिलेगी।
ठीक है सर, आप लोगों के दोनों के अपने दावे हैं, लेकिन ABP News पर इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको दे दें।
इसलिए जो सवाल आपने पूछा उस पर हमने गौर ही नहीं किया।
ABP News के सेकंड कट शाम चार बजे तक में बीजेपी की स्थिति सीटों के मामले में और मजबूत होती हुई, मैं आपको बता दूं 101 से 113 सीटें बीजेपी को मिलती हुई, बयासी से चौरानवे सीटें कांग्रेस पार्टी को जाती हुई दिखाई दे रही हैं। तटीय कर्नाटक एक्सपर्ट लक्ष्मी देवी हमारे साथ मौजूद है। लक्ष्मी जी, यहां से बीजेपी के लिए सीटों का ग्राफ ऊपर जाएगा या नीचे? अच्छा, अगर आप तटीय कर्नाटक को भी देखें जहां से आप आती हैं और जहां की एक्सपर्ट है, वो तो हिंदुत्व की प्रयोगशाला भी माना जाता है।
जी, तो जो कोस्टल एरिया के लिए जो आपने आंकड़े दिखाए है, you know जो 14 और 16 सीट्स आप बोल रहे हैं, 10 प्लस you know होने का वहाँ पे उम्मीद है, आप you know थोड़ा सा हाई अप दिखा रहे
आप कह रहे हैं बीजेपी की टैली बढ़ेगी
हैं, सो वहाँ पे बढ़ेगी।
तटीय कर्नाटक में। राजकिशोर जी, यहां से अब हम फाइनल कट का रुख करेंगे, क्या लग रहा है बीजेपी यहां से सीटों के मामले में नीचे घटेगी या ऊपर जाएगी?
देखिए, जो ट्रेंड है एक बार जब बढ़ना शुरू हो जाता है शुरुआत से, तो मुझे लगता है कि फिर वो कंक्लूड भी वैसे ही होता है और वैसे भी बीजेपी फिनिशर ज़्यादा अच्छी है, तो मुझे लगता है कि जब फिनिशिंग लाइन की तरफ जाएंगे तो ये आंकड़ा कुछ और बढ़ना चाहिए।
ठीक है, ठीक है, चलिए तो इस वक्त की बड़ी खबर, शाम चार बजे तक बीजेपी नंबर वन पार्टी बनते हुए और बहुमत के बेहद करीब। सीधे वॉर रूम चलते हैं प्रसून जी के पास।
संजय जी, ये एक सवाल है, दो बजे जितनी सीट थी अगर वो बढ़ रही है चार बजे और अब भी दो घंटे का आने वाला है जो लास्ट कट आएगा, ये मैसेज क्या है?
नहीं, अगर इस आंकड़ों के आधार पर देखें और इससे एक ट्रेंड जानने की कोशिश करें तो मुझे लगता है कि जो रुमाना अभी कह रही थी कि छः बजे तक के आंकड़े अभी आप कुछ देर में दिखाएंगे, तो ये अब ये रिवर्स तो नहीं हो सकता, ये शायद बीजेपी की तरफ थोड़ा और आगे जा सकता है या जहां वहां बरकरार रहे।
या ठहर सकता है।
रिवर्स होने की तो गुंजाइश दिखाई नहीं पड़ती।
इसका मतलब है कि बीजेपी पूर्ण बहुमत की दिशा में बढ़ रही है, हंग स्थिति नहीं रहेगी अगर जो आंकड़े हैं ये।
बिल्कुल, ये जो आंकड़े हैं, ये जो आंकड़े हैं उसके हिसाब से तो बीजेपी पूर्ण बहुमत की स्थिति में दिखाई पड़ रही है और हंग असेंबली होने की गुंजाइश बहुत कम दिखाई पड़ती है।
हाँ, एक एक सवाल ये भी है कि क्या ये माना जाए कि कांग्रेस स्ट्रेटेजिकली अब इलेक्ट्रल प्रोसेस को अब उसी रूप में समझने लगी है जैसे Amit shah ने बीजेपी को ट्रेनिंग दे दी?
जी हाँ, देखिए कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है अभी वो काफ़ी पीछे चल रहे हैं। जिस तरीके का जो होमवर्क है, जो माइक्रो लेवल बूथ मैनेजमेंट की बात है, कांग्रेस में देखिए इलेक्शन मशीनरी बहुत आ, उस तरह की ऑर्गेनाइज नहीं है। और बार बार मैं ये कहता हूँ कि आस्था की बात जो देखिए जो आस जी हाँ,
क्या ये स्टाइल, ये स्कूल जो है जिसमें आप पन्ना प्रमुख तक जाते हैं, ये स्कूल कांग्रेस एक्सेप्ट करने की स्थिति में आ गई है या अभी भी वो मानती है कि नहीं हमने काम किया है ये?
नहीं वो चाह के नहीं, चाह के भी नहीं आ सकती।
हाँ,
कांग्रेस तो एक रेलवे प्लेटफॉर्म है जहाँ तमाम हर तरह के लोग होते हैं, उनको कोई उस तरह से आस्था से जुड़ी हुई पार्टी नहीं है। तो उस तरह का कमिटमेंट, उस तरह की जो एक कुर्बानी देने का जज्बा, वो सब कांग्रेस में नहीं हो सकता।
ओ,
नहीं, एक चीज़ आप देखिए, कर्नाटक में आप जो देख रहे हैं इसमें बहुत बड़ी भूमिका सिद्धरमैया की है। वो ट्रेडिशनल कांग्रेसी नहीं है, जनता दल से आए हैं, समाजवादी पृष्ठभूमि के हैं, ज़मीन के नेता हैं, लड़ाकू हैं। उन्होंने जो स्थिति बनाई है, लड़ाई की स्थिति जो इतनी निकट बनी है, मेरा मानना है कि उसमें कांग्रेस पार्टी
नहीं देखिए, दो दो मैसेज निकल रहे हैं जो निकल कर आ रहा है। ओल्ड मैसूर एक ऐसी जगह है जो ना होती तो जेडीएस नहीं होती। ओके, ओल्ड मैसूर एक ऐसी जगह है जहां पर बीजेपी बिल्कुल नहीं है, दो तीन सीट ले जा रही है, आप आ रही है। और बाकी तमाम जगहों पर जो भी रीजंस बांटते चले जाएंगे तो मसला शुरुआत में यह था जब हिंदुत्व को लेकर बहस चली थी, शुरुआत में सिद्धारमैया और Amit shah के बीच जो टकराव हिंदुत्व को लेकर, तब कहा गया था कोस्टल इलाका। अगर ये बेंगलोर सिटी से लेकर कोस्टल तक की स्थिति में अगर इन आंकड़ों के लिहाज से बीजेपी काफी आगे लीड कर रही है तो ये मैसेज,
मुझे लगता है तीन इलाकों में बीजेपी लीड कर रही है इन आंकड़ों के हिसाब से देखें। आपने बेंगलोर का जिक्र किया, कोस्टल कर्नाटक का जिक्र किया, और जो कहते हैं मुंबई कर्नाटक जो महाराष्ट्र से सटा हुआ बॉर्डर है उस इलाके में भी, और अगर आप तीनों को मिला देंगे तो
हाँ। हाँ। कोस्टल करना, हाँ।
थोड़ा बहुत हैदराबाद कर्नाटक में बराबर बराबर, हाँ।
107 हैदराबाद कर्नाटक में फिर भी शायद कांग्रेस को जरा बढ़त रहे। इन तीन इलाकों को अगर मिला देंगे तो 107 सीटें होती हैं जो, और इन सीटों पर अगर इन 107 सीटों पर अगर बीजेपी बढ़त लेती है तो शायद जो एग्जिट पोल के अनुमान है शायद नतीजे भी उसी तरह के दिखाई पड़ेंगे।
तो पचहत्तर के लगभग वो सीटें आ रही हैं जिससे 107 सीटों का आप जिक्र कर रहे हैं, वहां पर लगभग हाँ।
हाँ, यही वजह है। अगर, अगर आप 107 में से 75-80 सीटें जीतेंगे और तो फिर तो यही अनुमान नतीजे ऐसे ही आएंगे जो अनुमान लगाए जा रहे हैं।
तो फिर हमें रोमाना जरा हमें लगता है एक बार फिर दर्शकों को आपको बताना चाहिए जो पूरा डाटा निकल कर अभी तक का आया है। रोमाना, चार बजे तक
जी बिल्कुल, ये बहुत महत्वपूर्ण है आंकड़े जिनका आप इंतजार कर रहे थे। देखिए, हमने पहले आपको फर्स्ट कट दिखाया था दोपहर दो बजे के मतदान के मुताबिक, और उसके बाद जो हमने दूसरा आंकड़ा आपको दिखाया, जो हमने एग्जिट पोल का आपको सेकंड कट दिखाया शाम चार बजे तक के मतदान के मुताबिक, उसके बाद जो तस्वीर उभरी उसमें बीजेपी को फर्स्ट कट के मुकाबले पांच सीटों का फायदा, मतलब 103 जो पहले बीजेपी का औसत बन रहा था वो बढ़कर एक पर पहुँचा है, यहाँ पर चार सीट का फायदा बीजेपी को। और ये देखिए वो आंकड़ा जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये शाम चार बजे तक के मतदान के बाद एग्जिट पोल का सेकंड कट जो आपके सामने है, जिसमें बीजेपी के खाते में 101 से 113 सीटें, 113 सीटें महत्वपूर्ण इसलिए क्योंकि जो जादुई आंकड़ा वो 112 का बड़े आराम से बीजेपी जिसे पार करती हुई यहाँ नजर आ रही है और साथ ही उम्मीद बंध रही है क्योंकि हल्के हल्के दो बजे के बाद चार बजे की जब ये तस्वीर उभर रही है तो बीजेपी बढ़त की तरफ बनी हुई नजर आ रही है। वहीं कांग्रेस जो है, ये देख रहे हैं आप, औसत हम आपको दिखा रहे हैं शाम चार बजे तक का जो सेकंड कट एग्जिट पोल का हमने आपको दिखाया, उसमें औसत में बीजेपी फर्स्ट कट के मुकाबले चार सीट ज्यादा 103 से 107 पर पहुँच गई है। कांग्रेस पाँच सीट के नुकसान के बाद तिरानवे से अट्ठासी पर रुकी हुई नजर आ रही है। जेडीएस की सीट में कोई बढ़त घटत नहीं, 25 पर ही जेडीएस रुकी हुई है। ये बड़ा आंकड़ा सेकंड कट एग्जिट पोल का। और आगे ABP News पर आप हमारे साथ रहिए क्योंकि हम आपके लिए लेकर आने वाले हैं पोल ऑफ पोल्स। जी हां, कर्नाटक चुनाव के एग्जिट पोल का वो सबसे बड़ा आंकड़ा हम आपको दिखाने जा रहे हैं, जिसको देखने के बाद कर्नाटक की सियासी तस्वीर पूरी तरीके से आपके सामने शीशे की तरह साफ हो जाएगी। रहिएगा हमारे साथ, फौरन लौट रहे हैं उस बड़े आंकड़े के साथ पोल ऑफ पोल्स लेकर।
कौन जीतेगा कर्नाटक? एग्जिट पोल का फाइनल आंकड़ा देखिए शाम साढ़े सात बजे सिर्फ ABP News पर।
ये है ABP News आपको रखे आगे।